दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए सिर्फ दो चीज़ें मिला के एक ऐसी घरेलू नुस्खा लेके आई हूँ जिसके इस्तेमाल से आपको शीघ्र पतन है, स्वपन दोष है, धातु रोग है, आप बिस्तर पे ज़्यादा समय तक टिक नहीं पाते हैं या फिर आपका जो वीर्य है बहुत ही ज़्यादा पतला है। दोस्तों, जैसे कि जब कोई पानी की बोतल होती है, हम उसे उल्टा करते हैं तो पानी बहुत ही जल्दी बोतल से निकल जाता है। वहीं जब हम शहद की बोतल को उल्टा करते हैं तो उसे निकलने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है। ऐसे ही अगर आपका वीर्य पतला होता है तो आप बिस्तर पे ज़्यादा समय तक टिक नहीं पाते हैं, वो जल्दी ही निकल जाता है। लेकिन वहीं अगर आपका वीर्य गाढ़ा बन जाता है तो आप बिस्तर पे ज़्यादा समय तक टिके भी रह सकते हैं और अपनी पत्नी को भी पूरी तरीके से सेक्स संतुष्टि दे सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपका शरीर में भी किसी भी तरीके की शारीरिक कमजोरी है जिसके कारण आप अपनी शादीशुदा ज़िंदगी का चरण सुख नहीं ले पा रहे हैं और इस वजह से आपके और आपकी पार्टनर के बीच दूरियां आ रही हैं, या फिर आपने बहुत ज़्यादा हस्तमैथुन किया है जिसकी वजह से आपकी लिंग की नसें कमज़ोर पड़ चुकी हैं, तनाव आना खत्म हो चुका है, तो आप मेरे कहने से सिर्फ सात दिन इसका इस्तेमाल कीजिए। सात दिन में ही आपको ऐसे बेहतरीन रिजल्ट मिलेंगे दोस्तों कि आपको विश्वास नहीं होगा। चलिए अब वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए मैं आपको बताती हूँ। पहली चीज़ दोस्तों हमें लेनी है अश्वगंधा। आप सभी
ड्रैगन स्किन कॉन्डम दोस्तों, इससे आपके लिंग की लंबाई मोटाई सात से आठ इंच तक आसानी के साथ हो जाएगी। अगर दो तीन इंच का आपका साइज है तो सात आठ इंच आराम से कर देता है, मोटाई बढ़ा देता है। ये बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेचेबल होता है, रीयूजेबल होता है, वॉशेबल होता है। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, ना कटता है, ना फटता है, ना ख़राब होता है, ना गलता है। और दोस्तों आसानी के साथ विजाइना के अंदर एंटर हो जाता है और इससे आपकी शीघ्र पतन की प्रॉब्लम भी ठीक हो जाती है और आपका फीमेल पार्टनर भी आपसे सेटिस्फाई हो जाता है। अगर आप ये हमसे ख़रीदना चाहते हैं, लेना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करके आप हमसे इसको ख़रीद सकते हैं। Thank you so much.
जानते होंगे अश्वगंधा एक औषधीय गुणों से भरपूर है। इसे आयुर्वेद में बहुत ही ज़्यादा महत्व दिया गया है। ये आपकी शारीरिक कमजोरी को पूरी तरीके से दूर करके आपके शरीर को भीतर से ताकतवर बनाती है, आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करती है, दिमाग को तेज बनाती है और आपके हाई बीपी को स्टेबलाइज करती है। जिन लोगों को डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है उनके लिए भी अश्वगंधा बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। जिनको नींद ठीक से नहीं आती उनके लिए भी अश्वगंधा बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और मेन चीज़ इसके शरीर में, जिनके शरीर में मर्दाना कमजोरी है उसको दूर करने में अश्वगंधा बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। दोस्तों, दूसरी चीज़ मैंने यहाँ ली है मिश्री। मिश्री के अलग अपने ही फ़ायदे हैं, यहाँ हम स्वाद के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। वैसे ही आपकी हीमोग्लोबिन यानी कि आपकी खून की कमी को भी पूरा करता है। तीसरी चीज़ दोस्तों हमने यहाँ ली हुई है एक गिलास दूध। दूध के फ़ायदे आप सभी जानते हैं, प्रोटीन, कैल्शियम, आयरन से भरपूर होता है। हर किसी को दूध तो ज़रूर पीना ही चाहिए। तो हम ले रहे हैं एक गिलास दूध, जिसमें मैंने आप देख सकते हैं जितनी अश्वगंधा की क्वांटिटी डाली है इतनी क्वांटिटी में आपको डालना है अश्वगंधा और मिश्री आप अपने स्वाद के अनुसार इसमें डाल सकते हैं। उसके बाद डेली रात को सोने से एक घंटे पहले आपको इस दूध को पीना है।
एक घंटे पहले इस दूध को पीजिए, सात दिन में ही आपके शरीर में आई सारी कमजोरी जितनी भी है वो पूरी तरीके से दूर होगी और आपकी टाइमिंग को तेज़ी से बढ़ाएगी, शीघ्र पतन जैसी समस्या को दूर करेगी यह ड्रिंक। आप इसे पीजिए, अपना एक्सपीरियंस कमेंट में शेयर कीजिए। वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पे नए हो आज ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को देखने के लिए thank you so much. पप्पा।